नमस्कार दोस्तों, MEHNAT HOGI JEET HOGI YouTube platform में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको मालूम है, JSSC CGL को ध्यान में रखते हुए हम लोग मैथ्स एंड रीजनिंग का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे जो कि इस EXAM के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हमारा पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है that is water flows into a tank of 200 meter and 150 meter through a rectangular pipe of 1.5 meter and 1.25 meter at a speed of 20 kilometer per hour. Question बोल रहा है इन what time और इन मिनट्स में बताना है will the water rises by 2 meter. देखो बच्चों, यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा है ना, जो हमारा पाइप है वो रेक्टेंगुलर बेस है, ठीक है। ये हमारा पाइप हो गया, ये हमारा रेक्टेंगुलर है, ठीक है। और ये जो वाटर यहाँ से जो निकल रहा है इस पाइप के थ्रू, ये किसमें जमा रहा है? हमारा एक क्यूबाइड शेप में हमारा एक टैंक बना हुआ है, उसमें बना हुआ है, उसमें हमारा फ्लो होगा, ठीक है, जमा होगा। देखो यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा था ना, हमारा एक रेक्टेंगुलर पाइप है, उसका डायमेंशन दिया हुआ है, डेट is इसका ब्रेथ, ब्रेथ मान लेते हैं डेट is 1.25 metre और इसका लेंथ हो जाएगा डेट is 1.5 metre. इसका जो लेंथ ऑफ द कॉलम देखे कितना पाइप लंबा है, यहाँ पे ऑलरेडी स्पीड दे दिया और कितना दिया हुआ है speed, that is 20 kilometre per hour, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे बात हो रही है डेट is एक घंटा में ये जो length of the water column होगा, ठीक है, flow that is flown through this pipe कितना हो जाएगा, डेट is 20 kilometre होगा। मीन्स एक घंटा में जो वाटर होगा that is flown through this pipe कितना होगा, that is 20 kilometre cover करेगा। तो हम लोग यहाँ पे एक मिनट में कितना कवर करेगा, डेट is 20, इसको हम लोग मीटर में कंसीडर करते हैं, ठीक है, एक डेट 1000 डिवाइड बाय 60 हो जाएगा, ठीक है। इसको काटो, इसको काट के सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा डेट is 1000 divide by 3। यहाँ पे क्या हो रहा है, एक मिनट में जो length of the water column होगा that is flown through this pipe कितना होगा, that is 1000 divide by 3 metre. तो हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ वाटर, यहाँ पे जो पाइप कितना दे रहा होगा that is volume of water, यहाँ पे volume of water that is flown through this pipe in 1 minute, means कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर इस पाइप से निकल रहा होगा एक मिनट में। तो हम लोग ऑलरेडी हमारा पता है डेट is 1.5 into 1.25 into इतना। तो यहाँ पे हम लोग जब सॉल्व करेंगे डेट is 1.5 into 1.25 into 1000, तो हमारा आ जाएगा यहाँ पे जब सॉल्व करोगे तो 625 मीटर क्यूब आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इतना क्यूब आ गया, मीन्स एक मिनट में ये जो पाइप है इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर दे रहा है। क्वेश्चन बोल रहा था कि ये जो टैंक हमारा है इसका 2 मीटर हाइट तक हमको क्या करना है, पानी भरना है। तो इसमें जितना वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना आ जाएगा देख लेते हैं। देखो जब हम लोग सॉल्व करेंगे ये जो हमारा volume of water in the tank कितना हो जाएगा, that is 200 into 150 into 2। तो जब इसको सॉल्व करेंगे हमारा आ जाएगा डेट is 60,000 metre cube, ठीक है।
तो क्वेश्चन क्या बोल रहा था यहाँ पे कि कितना समय लगाएगा ये pipe to raise the level of this tank by two metre. तो हम लोग को पता है कि ये जो पाइप है एक मिनट में इतना वाटर भेज रहा है, ठीक है, और टोटल वॉल्यूम ऑफ वाटर हमारा दिया हुआ इतना भरना है। तो हम लोग यूनिटी मेथड लगा देंगे कि एक मिनट में इतना वॉल्यूम कवर कर रहा है तो कितना मिनट में इतना वॉल्यूम कवर करेगा, देख लेते हैं। इसको सॉल्व करेंगे, हमारा पता है इतना वॉल्यूम इसको भरना है और एक मिनट में इतना वॉल्यूम कवर कर रहा है, तो जब इसको डिवाइड करोगे तो ऑटोमेटिकली हमारा निकल जाएगा। जब इसको काटोगे तो हमारा आ जाएगा डेट is 96 minute. कितना आएगा, डेट is 96 minute, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, डेट is 96 minute. यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे देखो, ये हमारा क्या था, काफी इजी क्वेश्चन था। यहाँ पे आपको ध्यान रखना था ये जो रेक्टेंगुलर पाइप है इसका डायमेंशन दिया हुआ था और हमारा जो टैंक है उसका भी डायमेंशन दिया हुआ है। यहाँ पे ये जो स्पीड दिया हुआ है, कितना स्पीड पे वो निकल रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो स्पीड है वाटर का स्पीड दिया हुआ ना, तो हम लोग क्या करेंगे, एक मिनट में कितना वॉल्यूम वाटर पाइप से निकल रहा है, ठीक है, उसको निकाल लेंगे और हमारा टैंक का जो वॉल्यूम होगा उसको निकाल दिए और दोनों को डिवाइड किए तो हमारा आंसर आ गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है आपका that is area of the square is given इतना। तो बेसिकली यहाँ पे एक स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है, और इसका एरिया हमारा दिया हुआ है कितना, that is one two eight double zero square mile. तो साइड्स मान लेते हैं इसका साइड्स है, ठीक है, तो साइड्स का स्क्वायर हमारा आ जाएगा डेट is sides का स्क्वायर है is equal to इतना। तो ऑटोमेटिकली हम लोग यहाँ से साइड्स निकाल सकते हैं कि नहीं, तो रूट अंडर कितना जाएगा, that is root under one two eight double zero, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो हमारा आ जाएगा डेट is eighty root two आ जाएगा, कितना एट्टी रूट टू हमारा आंसर आ जाएगा। साइड्स कितना आ गया एट्टी रूट टू। अगला, अगला पढ़ते हैं। तो अगला बोल रहा है कि find the time taken by lady to move across a diagonal, ठीक है। एक लेडी है यहाँ पे खड़ा है, इसको क्या करना, मूव करना है टू this diagonal. किस स्पीड से चल रही है, स्पीड है इस लड़की का चलने का डेट is one पंद्रह माइल पर आवर, ठीक है। हम लोगों को क्या निकालना, टाइम निकालना है। तो टाइम is equal to क्या हो जाएगा, time is equal to distance divide by speed, ये पढ़े ना फॉर्मूला हम लोग। तो डिस्टेंस तो निकालना पड़ेगा ना पहले जी, ये डिस्टेंस अब निकाल लेते हैं अगर हम लोग, और स्पीड हमारा दिया हुआ है तो ऑटोमेटिकली हमारा टाइम आ जाएगा। तो डिस्टेंस निकाल लेते हैं, डिस्टेंस हमारा पता है पाइथागोरस थ्योरम में, ये साइड्स हमारा कितना डेट is eighty root two और ये हमारा एट्टी रूट टू, ऑटोमेटिकली हम लोग क्या डायगोनल निकाल लेंगे, ठीक है। तो हम लोग जब डायगोनल निकालेंगे यहाँ पे तो डायगोनल इक्वल टू क्या होता है, डायगोनल का फॉर्मूला पता ही है, that is root two into sides. तो रूट टू इंटू साइड्स का वैल्यू क्या है, that is eighty root two. तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो एटी इंटू टू हो जाएगा, तो हमारा कितना हो जाएगा, डेट is one sixty हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा डिस्टेंस निकालेंगे, डिस्टेंस निकाल लिए हम लोग, डेट is one sixty आ गया। और स्पीड हमारा पता है डेट is, ये देखो वन सिक्सटी हमारा क्या माइल है, ध्यान रखना ये हमारा क्या माइल है, और स्पीड हमारा क्या है डेट is fifteen mile, ठीक है, पर आवर। तो यहाँ पे जब सॉल्व करेंगे हमारा तो आंसर आ जाएगा that is one sixty divided by fifteen equal to ten point six six hour. कितना रहेगा, that is ten point six six hour. आपका आंसर क्या हो जाएगा, D, D will be the answer.
काफी इजी क्वेश्चन था आपका। यहाँ पे क्या कर रहे थे हम लोग, यहाँ पे क्या होता था क्वेश्चन में आपका साइड्स का मतलब स्क्वायर का एरिया दिया हुआ था। हम लोग यहाँ से क्या किया, साइड्स निकाले। जब साइड्स निकाले तो हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से यहाँ डायगोनल निकाले, डायगोनल से हमारा डिस्टेंस आ गया, ऑलरेडी स्पीड दिया हुआ था तो हम लोग यहाँ से टाइम निकाल लिए। अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है that is the volume and the radius of both cone and the spheres are equal. तो आपका क्वेश्चन में दो यहाँ पे आपका फिगर है, थ्री डी फिगर है, that is एक हमारा कोन हो गया, एक हमारा स्फीयर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन में बोल दे रहा है कि इसका जो वॉल्यूम है we one और इसका जो वॉल्यूम we to, ये दोनों का वॉल्यूम क्या सेम है, ठीक है। अगला स्टेटमेंट बोल रहा है that is radius भी, इसका जो रेडियस होगा, मान लेते हैं इसका रेडियस स्मॉल are है, ठीक है, तो इसका भी जो रेडियस होगा हमारा वो दोनों सेम है, ठीक है। मान लेते हैं इसका हाइट कुछ होगा, हाइट, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग कोन का वॉल्यूम निकालेंगे, तो we one equal to क्या हो जाएगा, V one equal to one by three pi R square H हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली हमारा ये जो स्फीयर है इसका हमारा वॉल्यूम निकालेंगे तो क्या आएगा, इसका वॉल्यूम हो जाएगा that is V two equal to four by three pi R cube, ठीक है। क्वेश्चन में बोल ही दे रहा है आपका that is V one equal to V two है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस दोनों फिगर को क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, that is pi पाई हमारा कट गया और आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा तो यहाँ आर बचेगा, थ्री से थ्री कट जाएगा तो एच इक्वल टू क्या आ जाएगा, H equal to four R आएगा। क्वेश्चन बोल रहा है that is हम लोग को निकालना है ratio of the height and the cone, height of the cone and the diameter of the sphere. Diameter of the sphere क्या हो जाएगा, that is to are हो जाएगा, that is two R equal to हमारा जाएगा डायमीटर। तो यहाँ से क्या करेंगे, H equal to two R into two कर सकते हैं कि नहीं, और टू are हमारा क्या है, डी है, तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, that is to D हो जाएगा। अब रेशियो में फॉर्म निकालना है, that is height divided by D equal to क्या हो जाएगा, that is two by one. तो यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, that is height is to D equal to two is to one, तो आंसर क्या हो जाएगा, that is C, C will be the answer. देखो दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे थे, क्वेश्चन जो पूछ रहा था आपका that is V one equal to V two, जब हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई किए volume of the cone and the volume of the sphere और दोनों को कंपेयर किए तो हमारे रिलेशन आ गया that is H and D के बीच में रिलेशन, और यहाँ से हम लोग क्या किए, रेशियो निकाल लिए, तो आंसर हमारा क्या आया, क्या आया, that is two is to one आया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा that is question बोल रहा है स्फीयर ऑफ रेडियस, एक स्फीयर है, ठीक है, इस फॉर्म में है, और इसका रेडियस हमारा दिया हुआ आर इक्वल टू हमारा दिया हुआ that is to centimetre का, और इसको क्या किया जा रहा है, इसको ड्रॉप किया जा रहा है in a cylinder of radius four centimetre, और इसमें वाटर है up to the height of two point two centimetre. Question बोल रहा है that is जब इस ये स्फीयर को हम लोग क्या करेंगे, इस सिलेंडर में हम लोग डालेंगे जब इसको हम लोग ड्रॉप किए इसमें, जब इसको ड्रॉप करेंगे तो क्वेश्चन में बोल रहा था कि इसका जो सिलेंडर है उसका रेडियस हमारा फोर सेंटीमीटर है और इसमें पानी डाला हुआ है up to the height of two point two centimetre. जब ये जो स्फीयर है, जब इसको हम लोग ड्रॉप करेंगे तो ये जो लेवल जो होगा हमारा ये सिलेंडर का, वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये जो हाइट है जब इसको ड्रॉप करेंगे तो हमारा हाइट कितना इंक्रीज हुआ है, ठीक है, लेवल कितना वाटर का इंक्रीज हुआ है, ठीक है। ये क्वेश्चन में ध्यान रखना, यहाँ जो वॉल्यूम ऑफ वाटर जो डिस्प्लेस हुआ है सिलेंडर में will be equal to that is the volume of the sphere. तो ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, ये जो वॉल्यूम है कितना डिस्प्लेस हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे, निकालेंगे। तो volume of water that is displace in the cylinder is, उसका क्या हो जाएगा, that is pi r square that is four the whole square into height मान लेते हैं कितना इंक्रीज हुआ है। ये जो वैल्यू होगा will be equal to that is the volume of the sphere. तो वॉल्यूम ऑफ the sphere क्या हो जाएगा, that is four by three pi r square हमारा क्या हो जाएगा, that is two the whole cube हो जाएगा, that is four by three pi r cube. यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, एच का वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। इसको काट लेते हैं, पाई से पाई हमारा कट जाएगा, एक फोर से एक फोर ये हमारा कट गया और ये चार हमारा ऑटोमेटिकली यहाँ चार कट जाएगा तो टू बचेगा। तो एच इक्वल टू हमारा आ जाएगा that is two by three, ठीक है। तो टू बाई थ्री हमारा क्या होगा, सेंटीमीटर, टू बाई थ्री हमारा क्या हो जाता है, that is zero point six seven centimetre हो जाएगा। तो ऑप्शन हमारा क्या आ जाएगा, option A will be the answer, ठीक है। देखो दोस्तों यहाँ पे क्या था ना, यहाँ पे बेसिकली क्वेश्चन में बोल रहा था कि ये जो स्फीयर है इसको हम लोग क्या किए, एक सिलेंडर था उसमें पानी भरा हुआ था, कितना हाइट का, that is two point two centimetre. जब इसको हम लोग डालेंगे तो कितना हाइट इंक्रीज हो जाएगा, that is by six point seven centimetre, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है that is the diameter of the wheel. देखो the diameter of the wheel हमारा कितना दिया हुआ, that is one point four metre. If this wheel rotates about 500 rotations, 500 rotation इसको रोटेट किए तो how long it can travel. तो बेसिकली यहाँ पे बात हो रही है, ये हमारा व्हील है, ठीक है, ये व्हील हमारा है, ये व्हील को हम लोग क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं जब यहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट से एक बार रोटेट करेगा तो हमारा कुछ ना कुछ ट्रेवल करेगा ना जी, मान लेते हैं इसको। तो ये जो डिस्टेंस होगा, this distance is called as circumference. जो बाहर वाला वैल्यू है वो हमारा क्या कहलाता है, सरकमफ्रेंस। तो सरकमफ्रेंस एक बार में जो डिस्टेंस ट्रेवल करेगा that will be equal to circumference. तो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला तो पता ही है, सरकमफ्रेंस इक्वल टू क्या होता है, पाई इंटू डी होता है, या तो इसको एक और तरीके से बोलते हैं that is two pi r बोलते हैं, ठीक है। तो टू इंटू are हमारा क्या होता है, that is diameter आ जाता है। तो डायमीटर दिया हुआ that is one point four metre. यहाँ पे पाई का value that is twenty two by seven and D का वैल्यू वन पॉइंट फोर। तो यहाँ से हम लोग जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, that is to, तो twenty two into two that is forty four, forty four divide by ten कितना जाएगा, that is four point four किसमें दिया हुआ है, that is metre में दिया हुआ है। तो जब व्हील को एक बार हम लोग रोटेट करेंगे तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल होगा, that is 4.4 metre. इसमें बोल रहा है कि ये जो व्हील है अब कितना रोटेट किया जा रहा है, 500 बार रोटेट किया जा रहा है, तो ये कितना ट्रेवल करेगा। तो सिंपली क्या करेंगे हम लोग 4.4 को मल्टीप्लाई कर देंगे 500 से, ठीक है। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो हमारा कितना that is 44 into fifty हो जाएगा। कितना आ जाएगा, 44 इंटू फिफ्टी हमारा होता है that is 2200, तो 2200 मीटर ये ट्रेवल करेगा। आंसर क्या हो जाएगा, that is answer will be C. Thank you दोस्तों, फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। ये जो हमारा जो सीरीज चल रहा है मैथ्स का, इसमें क्या करना है आपको, आपको ध्यान रखना है कि क्वेश्चन को पहले पॉज करके खुद से सॉल्व करना है, उसके बाद खुद से ट्राई करने के बाद बन जाता है तो बहुत बढ़िया, नहीं बनता है तो आगे का सॉल्यूशन देखना है। Thank you दोस्तों।